00 आया मालो यह नहीं आया और 00 आरहा है तो इसका मतलब यह समझ लेना कि आपका फोन को बोल ना महिया मेरे यह फोन आपका इस यह तो चार्जिंग का फॉल्ट है क्योंकि दोस्तों 0.60 नोट कर लो कॉपी में 0.60 आपकी जो फॉल्ट है वो DPDM की वज़े से आता है यह निकले सिर्फ अपनी जिद के जिद्धि हुमार कर दोस्तों आज ना मैं अब के लिए बहुत गजब का प्रोड़ेट क्या है यार यह तो सभी लोग जानते होंगे आई इसके वरे करते हैं मैं चाहता हूं यार मेरे आने वाले जो स्टूडेंट है वो इसको देखें और वीडियो में इतनी जंकारी ले लें कि जब आने के बात फिर इसके ऊपर बुछे मुझसे कि सर यह बताओ कि आपने जो वीडियो में नी बता है अब बताओ तो मज़ा भी आएगा न सबसे बेस्ट है संसाइन का यह मैंने जैडेश मली से पर्चिस किया हुआ है और दोस्तों अभी जिटने भी आरे ना वाइल्लेस वाले तो वह सब बेकार है उनको लेने के ज़रूरत नहीं है अभी 6 या 8 पोड लेना और जिसके अंदर टाइप सी आरे वह जरूर लेना कि एक एडवांस है तो अभी मेरे पास काली 6 sport है तो अगर मैं बात करूं और इस से sport की तो दोस्तों यह काफी है एक अच्छा डिवाइस है इससे हम फोन को बिना खोले हम थोरी बहुत चीजें आकलन निकाल सकते हैं दोस्तों आकलन राइट मैं यह नहीं कहूंगा कि आप बि कहना चाहता हूं कि पहले काम दो कर लो मार्केट में फिर बाद में इसके ओपर नौलेज देना पहले चार फोन बनाइए फिर बाद में इसके ओपर नौलेज देना ठीक है यूटूब को है यह ग्यान देने के लिए तो आज हम भी ग्यान देते हैं पर हमारा ग्यान नौले तो यह होगा मैं नहीं बताता आई इसको तुरह लगाते हैं अप देख सते हैं यह प्रोटरेट चलू हो गया है नॉर्मल इसमें आप देखिए तो डारेट एसी वोल्टेज एंटर करता एसके अंदर और यह अचा बाद करो एसी सेटकिट होगा जिसके बज़े से यह वर्ड अच्छे टेकनी संस को नहीं पता है क्योंकि व्यूडियो आपके फायदे का होना अच्छी है दोस्तों यह 6 पोर्ट है और हर पोर्ट पर जो हम चार्जर लगाते हैं तो उसका एंपियर्स होता है फॉर जांपर अगर मैं कोई फोन का चार्जर लगाऊं आप नोटिस है और लंबई होगा पर आपके फायदे मनका होगा तो आप देखें कि यह आपका इधार आना चाहिए यह आप इंपुट दे रहें और यह सब आरे आउपुट है मैं अपने अपना इतना उल दिया तो कितने इंपे निकलेंगे और अब हम इसको यूज करेंगे तो अब हम कैसे यूज करेंगे तो अब हम इस फॉन में इस चार्जर को इंसर्ट करेंगे और देखेंगे कि यह कितना चार्ज ले रहा है ठीक है तो कुछ विवस्ता बनाते हैं आपके लिए चलिए देखेगा जैसी में चार्जर लगाता हूँ देखे जैसी में चार्जर लगाऊंगा यह मैंने लगाया आप नोटिस करो आप देखो यहां पर कितना एंपेर सो हो गया और आप नोटिस करो यहां पर आपको 1.3 एंपियर देखने को मिल रहा है जो की 1.6 1.7 और इस तरह से 1.6 वोल्ट पर चला गया मतलब इसका मतलब यह है कभी भी अगर मुबाइल फोन आए और आने के बाद अगर आपको लग रहा है कि वह ब्लैंक डिस्प्लेय आपको लग रहा है कि ग्राफिस का फोल्ट है लाइट का फोल्ट है कस्टमर बोले आपसे कि यह लाइट का फोल्ट है ब्लैंक डिस्प्लेय ग्राफिस का फोल्ट है ब्लैंक डिस्प्लेय ब्लैंक डिस्प्लेय तो आप सीरे फोन मत ले लेना इसमें लगाना क्योंकि उसमें कस्टमर का कहना यह है कि फोन च कोपी में कल को भूल जाओगे 0.60, 0.20, 0.10 और अगर यह रीडिंग यह दिखाता है तो आपको ना एक बार बैटरी को चार्ज बूस्ट कर लेना निकाल कर और उसके बार फिल लगाना और अब भी भी अगर वही रीडिंग दिखाता है तो कस्तमर को वह बूलना भाया मेरे य या तो चार्जिंग का फॉल्ट है क्योंकि दोस्तो 0.60 नोट कर लो कॉपी में 0.60 आपकी जो फॉल्ट है वो DPDM की वज़े से आता है बेसिकली आप किसी भी फोन में अगर DPDM की लाइन ओपन भी करोगे ना खुद से तो 0.60 फॉल्ट आ जाएगा कुछ फोन में DPDM की वो एक CPU की भी रीडिंग हो सकती है और CPU डैमेज भी हो सकता है मतलब वो फोन आपका स्वाट है बट 0.60 अगर आए तो यह समझ लेना कि आपकी जो प्रैमरी वोल्टेज है बी बैट और जो सेकंडरी वोल्टेज है बी पी एच वो दोनों ही वोल्टेज बन रही है तो 0.60 म होना तो यह भी समझना कि वी पी एच आपका फ्लेक्शेट नहीं हो रहा है मतलब आपका फोन में स्वाटिंग नहीं है बहुत सारी नॉलेज में आपको दे दी हैं आप आप बहुत सहरा बात करते हैं मान लीजे यह वोल्टेज आने के बाद गड़ गया जैसे 1.8 आया 1.2 आया उसके पॉइंट जीरो आ गया तो यह फेक चार्जिंग भी है ग्राफिक्स का भी फॉल्ट है फेक चार्जिंग भी है मान लीजे यहां पर पॉइंट टू जीरो पॉइंट वन जीरो बनता है तो मतलब समझना मेरे कि वो फॉन डैड है उस पर बीपी एच भी देखना है आपको बीपी एच बन रही है अलागी पॉइंट टू जीरो में बीपी एच बन जाने चाहिए तो जनली यह जो रीडिंग होती है यह सीप्यू रैम की रीडिंग होती है तो यह नोटेस रखना मान लीजे अगर यहां पड़ेना रीडिंग फ्लक्श्वेट हो रही है प आपके सैट में कहीं ना कहीं कोई सेकेंडरी लाइन या कहीं पर भी एल्डियों की सप्लाइ में सॉटिंग है वी रेच की लाइन स्वाट है तो दोस्तों यहां पर हम इससे बहुत कुछ समझ सकते हैं इस रीडिंग से पर एक फैनल आकलन नहीं निकाल सकते हैं इसको हम से पर हम यह अपना सारा काम करते हैं विसीकली बहुत बैस आपकी दुकान में होना भोत जूड़ी है बिना फॉन डोइन लगाते हैं इसको अपने लुगया और यह पर जीरों हैं है यह नहीं अी दीरों से शेनी हो रहा ला है तो ना प्ले चाजिंग ने रहा है Chapel कोर रहा है जो नहीं है नहीं होता है तो यहां पर कुछ ना कुछ सो करता और वैटरी बात्री ह差不多 बैट्री वी चैंच की है तो बैटरिफ्लज्ट किए तो एंप मेँ हें आप info नहीं है तो एंप tutto ड्रेफध को आगे अगे रहे enabling चार्जिंग में मिड ना बने तो भी चार्जिंग नो कोईला आपका नो चार्ज आ जाता है तो ऐसे बहुत सारे फॉल्ट होते हैं जिसको आप सो समझना पड़ेगा एक मास्टर से और बीर भड़के में जाना है तो चले जाओ जहां पर भी 50-60 लोगों के बीच में बैठना है और एक गुमसुदा कि आपको कोई देख भी नहीं रहा पूच भी नहीं रहा तो फिर वहाँ चले जाओ या ऐसी जेकर जाना है जो एक रिस्पोंसुलिटी से साथ आपको बढ़ आपको गरिंटी देंगे पैसे की तो यह ऐसे में जाना अधर्वाइस दोस्तों किसी इंस्ट्यूट में 30-40 नंबर के 30-40-50 बच्चे बनकर आप बैठे हैं भीर में तो आप सोचो कि आप अपने टीचर से जब 20 फिट की डूरी में बैठे हो तो क्या ही उससे सीखोगे क्य सीखने को मिलेगा तो यह भी समझ लेना यह मेरा एक थाट है तो प्लीज और दोस्तों अगर आप मुबाइल रिपेडिंग कर रहे हैं और इस प्रोड़ेट को तो पर्चेस करना यह तो बहुत अच्छा प्रोड़ेट है और इसके वारे में मैं आगे भी बहुत डीप लिन सामने वाली कि चमता आप अपना एक मिनिट पढ़ाई में लगाएं इमानदारी से खाना और रहने के बारे में ना सोच पाड़ाई क्योंकि बहुत इंपॉर्डेंट है इतना पैसे देकर एक जगह जाना उसके बाद नहीं सीखना तो मतलब जिन्दी के आप एक क्या ही बो तीसरे इंस्टूट में भठके मैं यहीं कहना चाहूंगा और नए इंस्टूट में जाने से अच्छा है उसी इंस्टूट में लगाए उन्से बात कीजिए बैक अप में जाए और प्रॉपर सीखे और अगर मान लीज़ आपको लगता है कि उनको आते ही नहीं तो तीसरी इंस्टूट में जाएगे कोई दिक्कत नहीं है उसमें कोई हर्ज नहीं है आपको सीखना तो है सर सो यह कैसा लगा वीडियो बताएगा जबूर और वीडियो में मैंने जितनी भी जनकाडी दी है आपके बहुत काम में आएगी और एसी कुछ वीडियो ने बनाना बनाते रहूंगा आपके लिए और बस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना दोस्तों प्लीज इसको फेजूग में सेर कर दो या प्लीज अगर दिल से देवत्रानकवाल को फसंद करते हो तो थैंक्यू बरी मच्च अभी तद कोई यूटूब में नहीं बताया क्या प्लीज थैंक्यों में कई देवाले सब्सक्राइब पामें धुकित